नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। यदि आप फ़ॉरेस्ट गार्ड के पदों पर नौकरी करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। फ़ॉरेस्ट गार्ड के 540 रिक्त पदों को भरने के लिए Karnataka Forestdepartment ने भर्ती निकाली है। आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 30 December 2023 निर्धारित की गई है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website aranya.gov.in पर जाकर आवेदन संबंधी जानकारी देख सकते हैं। इसके आधिकारिक website हमने अपने description box में भी दे रखे हैं, यहाँ से भी क्लिक करके आप डायरेक्ट लिंक पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आइए अब आगे जानते हैं कि इस भर्ती के लिए आवेदन शुल्क के बारे में। तो जो अभ्यर्थी जनरल श्रेणी से आते हैं और पुरुष हैं तो उनसे आवेदन शुल्क के रूप में दो सौ रुपये लिए जाएंगे। वहीं जनरल श्रेणी की महिलाओं से सौ रुपये लिए जाएंगे। इसके अलावा वैसे आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी जो अपना संबंध एससी या एसटी वर्ग से रखते हैं और पुरुष हैं उनसे सौ रुपये लिए जाएंगे। वहीं एससी या एसटी महिला के उम्मीदवारों से पचास रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लेना तय किया गया है। यदि उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उन्हें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से 12वीं पास होना जरूरी है। साथ ही उम्मीदवार आईटीआई डिप्लोमा भी होने चाहिए। इस परीक्षा में बैठने के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 27 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्गों को सरकार के मानदंडों के अनुसार छूट दिए जाएंगे। यदि इसके सैलरी की बात करें तो आधिकारिक अधिसूचना के मुताबिक चयनित हुए उम्मीदवारों को तेईस हजार पाँच सौ रुपये से लेकर सैंतालीस हजार छह सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। आइए अब आगे बात करते हैं उम्मीदवारों के चयन प्रक्रिया के बारे में। इसका सिलेक्शन प्रोसेस लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। साथ ही शारीरिक परीक्षा भी आपको पास करनी अनिवार्य होगी। चलिए अब आखिरी में हम जानते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। इसके लिए सबसे पहले उम्मीदवार को इसके आधिकारिक website पर जाना होगा। आवेदन लिंक हमने अपने description box में दे रखे हैं, यहाँ से क्लिक करके आप डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। यहाँ आते हैं इसके होम पेज पर आपको भर्ती लिंक दिखेगा। यहाँ उम्मीदवार न्यू रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को पूरी करें। इसके बाद आवेदन करते वक्त आपसे कुछ दस्तावेज और जानकारी मांगे जाएंगे। सभी जानकारी को सही भरते हुए मांगे गए उन जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दे। फिर आवेदन शुल्क का भुगतान करते हुए अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर दे। आवेदन सबमिट करने के बाद उम्मीदवार आवेदन पत्र के प्रति को डाउनलोड करना ना भूलें और इसकी एक प्रति अपने पास जरूर रख लें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।